मैं हूँ नफीसा खान और आप देख रहे हैं बोल्ड स्काई इस बात को कोई जुटला नहीं सकता कि ब्रेक अप के बाद एक इंसान पूरी तरह टूप जाता है खास तोर पे तब जब आपने इसी रिष्टे के इर्दिगर्द अपनी दुनिया बसा ली हो और आप इस पल के लिए बिलकुल भी तयार ना हो पर रहे कहते हैं ना कि जिन्दगी एक संगर्ष है जो कभी भी खत नहीं होता ब्रेक अप के बाद कुछ भी नहीं सूचता क्योंकि जिसके साथ आपने फ्यूचर के सपने सुझोए हो वो आपको छोड़ कर चा चुका होता है पर इन सारी बातों के बावजूद जो एक बात सबसे ज्यादा आपको याद रखनी चाहिए वो है कि जो होता है अच्छे के लिए होता है चीजे आगे किस तरह बढ़ेंगे ये पूरी तरह इस बात पर निर्भर करता है कि आप आज की परिस्थिति को कैसे देखते हैं हर किसी के लिए ये वक्त अलग होता है उसका होता है और उससे उबरने में उसे वक्त लगता है पर ब्रेक अप के बाद आपको ये समझ में आ जाएगा कि असलियत क्या है आप चीजों को प्रेक्टिकल तरीके से लेना शुरू कर देंगे और फ्यूचर में चीजों को बहतर तरीके से कर पाएंगे इसके अलावा ब्रेक अप के बाद एक इंसान भावनात्मक रूप से पहले से कई ज्यादा मजबूत हो जाता है आपको ये समझ में आ जाएगा कि जिन्दगी में कुछ भी रुकता नहीं बलकि उता चढ़ाओ जिन्दगी का एक एहम हिसा है और इस सबसे जरूरी बात कि आप अपने लिए और सही के लिए लड़ना सीख जाएंगे तो फिर अगर आपका भी ब्रेक अप हुआ है तो अदास मत होए जिन्दगी की नई पारी खेलने के लिए तयार हो जाएगे क्या पता जिन्दगी ने आपके लिए इससे भी बेतर कुछाओ सोच रखा हो तो फिर नए इंतिजार के साथ जश्न मनाईए हर दिन की छोटी-छोटी खुशियों का इसी के साथ बोल्ट स्काई में अभी के लिए बस इतना ही